इससे पहले हमने हिंदी का सेक्शन डिस्कस किया है। अगर जिसने अभी तक हिंदी वाला सेक्शन नहीं देखा है तो वीडियो में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। तो इससे बाद, इसके बाद जो हम अगला सेक्शन जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है जीके का सेक्शन। तो जीके सेक्शन का जो पहला क्वेश्चन है वो है, हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के लिए प्रथम चुनाव कब हुए थे? तो जो इसका आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्यावन में। बेतालीसवां क्वेश्चन है, भारत का अड़तालीसवां मुख्य न्याय न्यायाधीश किसे चुना गया था? तो जो इसका आंसर है वो है N V Ramana, option B. बैतालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अब तैंतालीसवां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन को लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा बैतालीसवां संविधान संशोधन, ऑप्शन ए इसका आंसर सही रहेगा। चौतालीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर पद पर कौन धारण रहा है, धारण कर रहा है? तो चौतालीसवां का जो आंसर है वो होगा ऑप्शन डी शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। पैंतालीस क्वेश्चन का पैंतालीसवां क्वेश्चन है, पैरा ओलंपिक 2020 किस देश में आयोजित किया गया? तो इसका आंसर रहेगा जापान, तो इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका का छियालीसवां राष्ट्रपति कौन चुना गया है? तो ये अभी हाल ही में चुने गए हैं जो कि है जो बाइडन, तो ऑप्शन सी सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार पेपरों में पूछा जाता है। तो जो प्राकृतिक झील है वो है सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है वो है रेणुका, रेणुका झील, तो ऑप्शन इसका ए सही रहेगा। और अगर कभी पूछे कि मानव निर्मित झील कौन सी है सबसे बड़ी हिमाचल प्रदेश की, तो वो है गोविंद सागर झील। जो अगला क्वेश्चन है वो है 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो चंबा में सबसे कम है, तो ऑप्शन रहेगा इसका ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को किस घाटी से जोड़ता है? तो ये कुल्लू घाटी को लाहौल और स्पीति से जोड़ता है, तो ऑप्शन सी सही रहेगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र का महासचिव कौन है? तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव है एंटोनियो गुतरेस, तो इसका ऑप्शन ए सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पुराना टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो इसका आंसर रहेगा जिम कॉर्बेट, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस हिस्से को संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो ये है अनुच्छेद बत्तीस, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना लागू की जा रही है? तो इसका आंसर होगा चौदहवीं, ऑप्शन सी। अगला जो क्वेश्चन है वो है, नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो फिलहाल जो प्राइम मिनिस्टर है, हमारे प्रधानमंत्री है, वो है नरेंद्र मोदी, तो ये इसके पदेन अध्यक्ष हो गए। तो ऑप्शन इसका सी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गुप्त साम्राज्य का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन सा था? तो इसका जो आंसर रहेगा वो होगा ऑप्शन बी विष्णुगुप्त। अगला जो क्वेश्चन है वो करंट अफेयर से संबंधित है। नीरज चोपड़ा जो है भाला फेंक से संबंधित है, इन्होंने इस बार गोल्ड मेडल जीता था जीता था तो उससे संबंधित ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो एक क्वेश्चन है, सन 2020 में ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल किस खेल से, खेल में जीता है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये भाला फेंक से संबंधित है, तो इसका ऑप्शन सी सही आंसर रहेगा, भाला फेंक। अगला क्वेश्चन है वो है, किस तापमान पर सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट थर्मामीटर समान पड़ता है? तो इसका ऑप्शन बी होगा माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। अगला जो क्वेश्चन है वो है, पानी में हवा का बुलबुला डैश जैसा व्यवहार करता है, मतलब वो कैसा व्यवहार करता है? तो इसका आंसर रहेगा वो होगा अवतल लेंस की तरह, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग उन सामग्री की आयु निर्धारित के लिए, निर्धारण के लिए किया जाता है जो कभी जीवित थी? तो दोस्तों ये तो आप सभी को पता होगा कि जो कार्बन डेटिंग है वो कार्बन फोर्टीन नामक जो सामग्री या पदार्थों से पुराने जीव जंतु कुछ भी चीज़ के जीवाश्म हैं उनकी आयु निर्धारित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर रहेगा सी फोर्टीन, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, जीव विज्ञान के जनक कौन माने जाते हैं? इसका आंसर रहेगा अरस्तु, जो कि ऑप्शन बी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे बड़ी और मजबूत हड्डी कौन सी है? तो वह फीमर है, जो ऑप्शन ए सही रहेगा। ये जांघ में उपस्थित होती है, ये सबसे बड़ी हड्डी मानव शरीर की है।
अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो ये अभी हाल ही में चुने गए हैं। तो जो ये नई नियुक्ति हुई इनकी, ये है राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर। ऑप्शन सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शिमला समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में हुए थे। ऑप्शन बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। तो ऑप्शन डी सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में नलबाड़ी मेला मुख्य रूप से किससे जुड़ा हुआ है? तो ये बिलासपुर में मनाया जाता है। इसे ई डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने आरंभ किया था। तो इसका ऑप्शन सी सही आंसर रहेगा। तो दोस्तों, इसमें हमने, इस भाग में हमने जीके का सेक्शन डिस्कस किया है। इससे आगे हम, मैं आपके साथ अगली वीडियो में मिलूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।